अगर आपने पहले वाले पार्स नहीं देखे हैं तो एक बार आप उनको भी जाके चेक कर सकते हैं तो चलिए आज हम देखते हैं इसका जो बाहरों भाग है इसमें पिछले कल हमने 30 questions डिसकस किये थे और बाहरों भाग में भी हम लगवक्त 30 questions को डिसकस करने जा रहे हैं तो पहला प्रशन हम देखते हैं इसमें maximum question जो आपको भक्तिकाल और आधुनिकाल और रितिकाल तक रहेंगे तो उन में से हम देखते हैं कि कौन-कौन से प्रशन है जो आज के लिए जरूरी है और हमारी इस प्रशनों 3 में हमने रखे हैं तो चलिए देखते हैं हमारा आज का पहला प्रशन है देखिए गोरक जगायो जोगू भक्ति बगायो लोगू पंक्ति किस रचना में से लिग गई है पहली बात तो आपको यार रख लेना है कि ये जो पंक्ति है ये किस की है ये है तुलसिदास की पंक्ति और यहां पर आपको बताना है कि ये जो पंक्ति रही देखिए ये किस की है किस रचना की है तो ये थी बिकल्प नंबर B जो आपका देखिए कविता वली इसकी जो य यहाँ पर आपको याद ये रखना है कि जो आपका तुलसिदास रहे हैं, उनकी जो अन्य रचनाए हैं, चाहे वो रामचाइत मानस है, चाहे फिर आपकी कुछ विनेपत्रिका है, या फिर दोहा बली है, इनकी भी रचनाए या इनकी जो पंक्तियां हैं, वो आपको याद र पुरान से याँ पर पूचा गया है, तो इसमें जो सकंदों की संक्या है, वो बारा है, और दशम सकंद के आधार पर ही कृष्ण कावे जो है, वो जादा रचा गया है, इस बात को भी आप याद रखेगा, चलिए अगला प्रशन देखते हैं, हमारा आज का अगला प्रश सार है, उसको पहला कावे माना है, देखना ब्रश भाषा का, ये भी आपको याद रख लेना है, तो हजारी प्रसाद दिवेदी के अनुसार क्या है, ये ब्रश भाषा के प्रत्थम कवी है, चलिए अगला प्रशन देखते हैं, नेक्स्ट कॉशन है, अश्चाप की सिद्धों का था, लेकिन श्रीनात जी का जो मंदिर रहा, उसमें उससे इनका क्या रहा, समंध रहा है, ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रख लेनी है, अश्चाप की स्थापना, बहुत ही महत्तपूर्ण प्रशन है देखना, इसको भी पूछ जाता है, चलिए नेक्स दर्शनिक दर्श्टी से बोला गया है, यहाँ पर आपको देखना था, ब्रहमर गीत जो रहा, ये जो ब्रहमर गीत है देखना, ये सूर्दास का है, ये नहीं होगा क्योंकि दर्शनिक इतना जादा ये नहीं रहा, दर्शनिक दर्श्टी जो सबसे जादा हमें देखती है वो नंददास में देखती है और नंददास की जो रशना रही देखे वो थी भंवर गीत इसको आप याद रखिए कि ये रशना बहुत बार पूची भी जाती है देखना नंददास की भंवर गीत और ये भंवर गीत परमपरा की शुरुआत किससे हुई ये आप मुझे कमें चार बिल्कुल भी नहीं होगा जबकि उद्धव शतक जो जगनादास रतनाकर की रचना है देखना ये ब्रहमरगीत परमपरा की रचना है अब बात ये उठता है कि जो आपका ब्रहमरगीत परमपरा है इसमें होता क्या है इसमें गोपी और उद्धव का जो सगुण और नि ब्रहमर गीत जो थी ये सूर्दास की रचना है ये हम सब लोग जानते हैं और एक रचना और है देखना ब्रहमर दूत तो ये सत्य नरायन कभी रतन ने लिकी थी जो दिवेदी युगीन ब्रजबाशा के दूसरे कभी हैं उनको भी याद रख सकते हैं आप लोग वो गोविंद जो हैं ये किसकी रचनाएं हैं तो रागसोर्था और गोविंद जो रचनाएं देखिए ये जो रचनाएं हैं ये हैं मीरावाई की तो दियान रखने लाइक है इसके लाबा इसमें नर्सीजे का मायरा गीत गोविंद की टीका इत्यादी इत्यादी भी लिकी है उनको भी आपने याद अख लेना है और एक प्रशन फिर से आपके लिए है कि अचारे रामचंद्र शुकल ने मीरा भाई के गरंथों की संख्यात कितनी मानी है यह प्रशन महत्तपूर ने देखना इसको पूछा जाता है तो यह आपके लिए है आप इसको एक बार जरूर द इस तरीके से भी ले सकते हैं कि मीरा जो थी वो थी कव्यत्री लेकिन प्रशन क्यादार पर अगर यहां पर दोनों दिये हैं तो यह कव्यों की श्रेणी में ही आ जाएंगे इसलिए यह दोनों ही क्या हो जाएंगे संप्रदाय निर्पेक्ष जो है हो जाएंगे इन्होंने परोकत मारग सूध हो, किस कृष्ण भगत की पंक्तियां यह है, तो यह जो पंक्तियां है, ब्रहमरगीत सार की पंक्तियां ही है, सूर्दास की यह पंक्तियां है, तो पंक्तियां तो आपको कहीं से भी पूछी जा सकती है, उनको आपने थोड़ा सा याद रख लेना है, और प्रशन है कौन सा कवी रिती मुक्त है तो रिती मुक्त जो कवी रहे देखिए इन में से वो थे आपके दुज़देव और दुज़देव आखरी कभी माने जाते हैं देखना रिती मुक्त कवियों में से और इनकी दो रचनाय है श्रिंगार लति का इत्यादी इत्यादी ठी और एक और थी इनकी, अभी मुझे उसका ध्यान नहीं आ रहा है, बाकि अगर आपको पता है, तो आप कॉमेंट सक्षिन में जाकर बता सकते हैं, कि इनकी कौन सी रचनाएं रही हैं, चलिए, नेक्स्ट हम देखते हैं, इसके बाद जो अगला प्रशन है, वो क्या है, नेक्स संपरदाय में तो बलबाचारे और जो आपके अच्छापी कवी हैं, उनका जिक्र आता है, हरिदासी, जो हरिदास निरंजनी, स्री, हरिदासी में, जो आपका स्वामी हरिदास, और जो आपका एक नाम और आता है, इसमें देखना, बिहारी नदास बगेरा, वो इस प्रवर्तकों काव ही आपको पता होना चाहिए कि इन संपरदायों के प्रवर्तक कौन रहे हैं कृष्ण काव्य में ये प्रशन भी important है चलिए next question है देखिए रस भूशन किसकी रचना है तो रस भूशन के जो रचैता है वो कौन है यहाँ पर देखिए इसका जो सही आंसर हो कामुदी जो सबसे important रचना इसकी मानियाती है उसको भी आप याद अखिएगा next question आता है बिहारी सत्सई का रूप क्या है तो देखिए ये प्रशन बहुती मुत्तपून है देखना बिहारी सत्सई ये एक मुक्तक काव्य है और इस संदर्भ में अचारे रामचंदर शुक इसको भी आप याद रखिएगा चले next question देखते हैं अगला प्रशन है भावों का वहुत उत्किष्ट और उदात स्वरूप बिहारी में नहीं मिलता यह कथन किसका है तो ये जो कथन रहा देखिए ये अचारे रामचंद शुक्ल ने इनके बारे में कहा था जो आपका बि बड़े महतफुन रहते हैं देखना किसी भी राइटर को लेकर के जो नहीं बातें कही थी next question आता है विरह वारिश और इश्क नामा किसकी रचनाएं हैं तो इन रचनाओं में हम अकसर थोड़ा सा हम confuse हो जाते हैं कि ये किसकी रचनाएं हैं तो देखिए ये जो दो रचना हैं ठीक है इसको आपने याद रखना है देखना ये confuse करने वाला प्रशन है विरह लीला और इश्क लता अगर होता तो गननद है लेकिन अगर यहां पर विरह वारिश है तो समझ लेना कि ये बोधा की रचना है ठीक है इसको याद रखना है आपको ऐसे करके next question आता है आप मध्य लक्षना लीन ये वाले इनकी पंक्ति रही बहुत महत्पून पंक्ति है देखना केशव जो है ये भी अलंकार वादी अचारे थे और सुखदेव मिश्र जो रहे ये जादातर आपके चंद निरूपक रचनाकार माने जाते हैं और अचारे राम चंद शुक्ल ने इ उसको आप याद रखेगा चलिए नेक्स कॉशन देखते हैं आज का अगला प्रशन है मेरी भभादा हरो राधा नागरी सोई ये पंक्ति किसकी है तो देखे ये वाली जो पंक्ति है ये बिहारी सतसई की पंक्तियां रहेंगी ठीक है नेक्स आता है तुम कौन सी पार्टी पड़े हो लला किसकी पंक्तिया तो पंक्तियों से रेलेटिड आज प्रशन थोड़े से जादा रखे गए हैं इनको आप एक बार जरूर देखिए कहने का मतलब ये है कि जो आपको यहां पर विकल्प में भी चीज़ें दिख रही है इनको भी आप थोड़ा सा एक बार ज पंक्ति है ये जो पंक्तिया देखिए ये है आपका इनमें से घननंद विकल्प नंबर ए इसका क्या हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ठीक है इंपोर्टन्ट है देखना ये वाला प्रशन भी घननंद से रिलेटिड मतलब इनकी पंक्तियां भी बहुत जरूर संत कावेधारा का कवी नहीं है कौन सा सूफी प्रेमा ख्यानक का कवी नहीं है कौन सा तारसब्तक का कवी नहीं है या भारतेंदु मंडल का कवी नहीं है ऐसे प्रशन आपको हर जगा से पूछ जाते हैं तो ये आपको पहचान जो है वो कवियों की करना बहुत जरूरी है लेकिन यहाँ पर आपको बताना है देखे कि कृष्ण कवी कौन सा नहीं था तो हरी दास निरंजनी जो है ये नहीं थे ये आपके संत कावेधारा के कवी है ठीक है तो ये आपको याद अख लेना है कृष्ण दास जो थे ये आप सब लोग जानते हैं शापी कवी रहें दु जो हरी दासी संपरदाय में रहे हैं तो यहाँ पर हरी दास निरंजनी नहीं होना था अगर सॉआमी हरी दास होता तो वो कृष्ण कवी हो जाने थे नेक्स कॉश्चन आते देखे कौन सा आधुनिक काल को नाम जो है वो नहीं दिया गया है तो यहाँ पर जो नाम आधुनि काल नाम की ही संग्याप दी थी इवन अचारे रामचंद शुक्र ने भी आधुनी काल ही कहा लेकिन उन्होंने इसको गद्यकाल फिर प्रवरिती का अधार पर भी कहा था कि ये आधुनी काल में जो प्रवरिती गत जो नाम रहा वो क्या होगा इसका वो होगा गद्यकाल इसमें गद्य की जादा रचनाएं रही हैं ठीक है next question आता है देखिए आज का देश दशा किसकी रचना है तो दो रचना है देखना भारत बारामासा और देश दशा ये रचनाएं जो हैं ये हैं आपके जो राधा कृशन दास रहे हैं इनकी ये रचनाएं हो जाएंगी जब देखिए प्रेमघन की रचनाएं भी important है उसको related हमने आगे question रखे हैं तो वहां से आपको ये दिख जाएंगे यहां पर देखिए जीर्ण जनपद मयंक महिमा लालित तलहरी ये किसकी रचनाएं हैं तो ये जो रचनाएं ये हैं बद्री नाराइन चौधरी प्रेमघन की प्रेमघन उर्दू में किस नाम से लिखते थे ये आप मुझे comment section में जाकर बता सकते हैं और बहुत ही मतपूर्ण है देखना ये वाला प्रशन भी बद्री नाराइन चौधरी प्रेमघन से related ठीक है तो ये भातेंदू मंदल के कवी हैं देखना सारे के सारे इनको भी आप चत्रवेदी हैं ये जगनादा सरतना करके गुरू माने जाते हैं इनको भी आप याद रखिए ये भी important नाम है नेक्स आता है आपके लिए यहाँ पर मेरे तो साधन एक ही है जगननद लला व्रिश भानू दूलारी किसकी पंक्ती है तो ये वाली जो पंक्ती रहेगी सूरदास हो जाएगा लेकिन ये सूरदास की पंक्तिया नहीं है ये किसकी पंक्तिया ये भारतंदु हरू हरिशंदर की भारतंद यूगी इनको आपने याद रखना है नेक्स क्वेशन आता है एकांतवासी योगी की रचना श्रीधर पाठक ने किस शैली में की है पहली चीज तो याद रख लेना एकांतवासी योगी किस की रचना है ये श्रीधर पाठक की रचना और ये खड़ी बोली हिंदी में रचित इनका पहली पुस्तक माने जाती है द पद्य रचना की एक प्रणाली के रूप में जाना जाता है तो ये हैं महापीर प्रसाद दिवेदी और इनको कहा किस ने था ये कहा था अचारे राम चंद्र शुक्लन है बहुत ही महतपूर है देखना ये नाम की एक पूरा का पूरा सिस्टम है वह पूरी का प्रणाली है मह पहुत ही महतपूर नामे देखना ये वाला भी अगला प्रशन है तदिय समाज से किसका समंद रहा है तो हम सब लोग जानते हैं कि भारतेंदू हरिष्चंद्र ने तीन समाज या कविता बरधनी सबा तदिय समाज और एक रसिक रसिक नहीं था तदिय समाज हो गया और देखते हैं हमारा आज का अगला प्रशन है सुकवी सत्साई किस की रचना है तो सुकवी सत्साई जो रचना है देखी यह है अंबिकत व्यास की और इसे के चलते इन्हें सुकवी भी कहा गया है सुकवी की इनको उपादी दी थी महारानी ने ठीक है उसको याद रखिएगा नेक्स कॉशन आता है भारतेंदू यूग की समापती का सूचक किस पत्रिका की प्रकाशन को माना जाता है तो ये सरसुती पत्रिका 1900 के आसपास जो रही है इसको माना जाता है चलिए अगला प्रशन देखते हैं प्रिये प्रवास में किस रस की प्रधानता है तो इसमें थ देखे श्रिंगार और करुनरस तो ये आपको याद अठना है बहुती मतफ़ून प्रशन है ये बाला भी देखना प्रिये प्रवास खड़ी बुली हिंदी का पहला महा कावय माना जाता है और ये 1914 का है हमारा आज का आज का आखरी प्रशन है भारत भारती का प्रकाशन वर् शुक्रिया जैहिंद